दोस्तों, आज हम आपको आयुर्वेदिक चाय बनाना सिखाएंगे कि इसको किस प्रकार बनाया जाता है। आयुर्वेदिक चाय को लगभग सभी लोग बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं अपने घर पर और इसका प्रयोग कर सकते हैं। हम में से ज़्यादातर लोग बाहर से खरीदी हुई आयुर्वेदिक चाय का प्रयोग ज़्यादा करते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए उतनी फ़ायदेमंद नहीं जितनी हम अपने घर पे बना के प्रयोग करें, उससे लाभ प्राप्त करते हैं। तो चलिए आप दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं आयुर्वेदिक चाय को किस प्रकार तैयार किया जाए। दोस्तों, आप ये देख रहे हैं कई तरह की पौधों की पत्तियां हमने इकट्ठी कर रखी है। इन सभी को बारीक काट कर हम चाय की पत्ती तैयार करते हैं। इसमें हम अभी तुलसी की पत्ती और मिला सकते हैं, चाय की पत्ती मिला सकते हैं, चाय की जो हरी पत्तियां होती हैं, और संतरे की पत्तियां मिला सकते हैं, नींबू का छिक्कल मिला सकते हैं, संतरे का छिक्कल मिला सकते हैं। चाय की पत्ती हमें इसलिए मिलानी पड़ती है, इसमें चाय में निकोटीन होता है और निकोटीन भी हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक है। सीमित मात्रा में निकोटीन का सेवन करना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है और अधिक मात्रा में इसका प्रयोग हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो दोस्तों, इन सब चीज़ों को हम इस प्रकार काट लेंगे। देख रहे हैं आप, बहुत ही बारीक काट रखा है। इसको आप कैंची से भी काट सकते हैं, चाकू से भी काट सकते हैं, महीन महीन इस तरह काट लें और सारी चीज़ों को मिक्स कर लें और थोड़ा सुखा लें। और दोस्तों, आप फ्लेवर के लिए एक चीज़ का ध्यान रखें, इसमें आप जिस चीज़ का फ्लेवर चाहते हैं उस चीज़ की मात्रा ज़्यादा रखें। जैसे आप अदरक का फ्लेवर चाहते हैं तो इसमें अदरक की मात्रा ज़्यादा रखें। अदरक को भी छोटे छोटे टुकड़े काट के इसमें सुखा सुखा लें, या अदरक को हम क्या बोलते हैं, सूखा पाउडर होता है जो सौंठ के रूप में बोलते हैं, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं बनाते समय। इसमें डाल दें या, या इसके अदरक के टुकड़े छोटे छोटे काट के सुखा सकते हैं इसमें, उसके साथ ही डालें। उसको पीसे नहीं या कूटे नहीं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको उतना ही टेस्ट मिलेगा। अगर संतरे का टेस्ट चाहते हैं तो संतरे की पत्तियों को ज़्यादा मात्रा में मिला दें। नींबू यानी कि लेमन का टेस्ट भी अगर ज़्यादा चाहते हो तो लेमन की पत्तियों को अधिक मात्रा में इसमें मिला दें। जिस चीज़ का आप टेस्ट चाहते हैं उस चीज़ की पत्तियों की मात्रा की हमेशा अधिकता रखें तो आपको वही टेस्ट मिलेगा। दोस्तों, को बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। एक कप पानी को गर्म करें, ठीक है, एक मिनट तक पानी को उबलने दें। इसके बाद एक कप पानी में इसकी आधा चम्मच डालें। और दोस्तों, ये ध्यान रखना, आयुर्वेदिक चाय यदि आपको सौ प्रतिशत आयुर्वेदिक चाय पीनी है तो इसमें आपको चीनी का प्रयोग नहीं करना है। आप थोड़ा सा गुड़ का प्रयोग कर सकते हैं या स्टीविया का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि स्टीविया भी अपने आप में मीठे गुड़ों के कारण काफ़ी विख्यात है। इसमें चीनी से सौ गुना ज़्यादा मिठास होती है स्टीविया में, और स्टीविया के द्वारा चाय बनी हुई जो मधुमेह के रोगी होती है वो भी प्रयोग बहुत आसानी से कर सकते हैं, उनको भी कोई इससे नुकसान नहीं होगा बल्कि लाभ ही होगा। इस प्रकार दोस्तों हम बना के तैयार कर सकते हैं और इसको धूप में सुखा लें और उसको अपनी किसी कांच वाले डिब्बे में भरकर रख लें। जब भी चाय बनाएं तो उसमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसकी मात्रा डालें और छानें और पिएं, तो आपकी रेडीमेड चाय तैयार है। इसको आप कभी भी पी सकते हैं।
ये भी गलत है, कभी भी पी सकते हैं, ऐसा नहीं। दोस्तों, सभी आयुर्वेदाचार्य मानते हैं कि हर्बल जो चाय होती है, आयुर्वेदिक चाय होती है, इसी को हम हर्बल चाय बोलते हैं, आयुर्वेदिक चाय बोलते हैं, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं ऑर्गेनिक। तो दोस्तों, ये सब चीज़ें का प्रयोग हम किसी जानकार व्यक्ति के द्वारा प्राप्त की हुई जानकारी के आधार पर अगर करते हैं तो उससे हमें कई लाभ हम प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, हमारा मानना है कि आयुर्वेदिक चाय को ज़्यादातर लोग खाना खाने के बाद प्रयोग करते हैं और करना भी चाहिए। दोस्तों, इसको हम बता रहे हैं जो सही पीने का तरीका है। दोस्तों, आप दोपहर में खाना खा लें इसको और दोपहर के समय खाना खाने के बाद इसको पिएं, और सुबह पीते हैं तो सुबह हैवी नाश्ता लेने के बाद आप ये चाय पी सकते हैं। ये चाय आपके ब्लड को साफ़ करने का काम करती है। जो आपके ब्लड में बैड बैक्टीरिया होते हैं उनको बहुत ही आसानी से ये बाहर निकाल देती है। हमारे पेट में जो अपच जैसी समस्या होती है उसमें भी ये लाभकारक होती चाय। इसमें जो भी पत्तियां दी हुई हैं सभी अपने अपने गुणों के कारण हमारे शरीर में किसी न किसी प्रकार के रोगों को ठीक करने की अपनी काबिलियत रखते हैं। इन सब के बारे में आपको हम अलग अलग वीडियो बनाएंगे, क्योंकि अभी अगर इनके बारे में अलग अलग बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा दोस्तों। तो इन सभी के अलग अलग गुणों के बारे में हम अलग अलग वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, इस प्रकार आप बहुत ही आसानी से हर्बल चाय बनाइए और अपने घर पर प्रयोग खुद करिए और सभी को कराइए। और कोशिश करें कि चाय की जगह, चाय में चीनी की जगह डालने की जगह आप स्टीविया का प्रयोग करें। तो स्टीविया आयुर्वेदिक में आता है और चाय में कई तरह के केमिकल्स मिलाए जाते हैं उसको सफ़ेद करने के लिए, ये आप में से सभी लोग जानते हैं। दोस्तों, चीनी के प्रयोग से बचें, हमेशा गुड़ का प्रयोग करें और स्टीविया का प्रयोग करें मिठास के लिए।